वैशाली सारीज, दुलहन लेंगे, फैंसी लेंगे, साडियों की सभी रेंज का एक मात्र शोरों। वैशाली सारीज, घंटागर के पास सुजानगर्ड। नमस्कार, ऐसे सुला में आपका स्वागत है, मैं हुशिक मार्तिवारी, सनातन धर्म का नहीं, दुनिया का सबसे बड़ा परवे, दिपावली का परवे आ चुका है, तस दिन बाकी है, और दिपावली का त्योहार का नाम दिपावली पड़ा, यानि इस दिन दीप जलाई ज लेकिन आजकल लोग दिपक कम जलाते हैं, लाइटिंग ज़्यादा करते हैं, मैं नहीं कहुँगा कि लाइटिंग करें, रोस्नी करें खूब, लेकिन दिपावली की जो परंप्रागत रोस्ति हैं, वो दिपक की होती है, जिसमें कम से कम छोटी दिवाली की दिन हम 21 सिकाउ जलाने चालिए लेकिन नहीं जलाए जाते हैं और अगर आप नहीं जलाएंगे तो जो मिट्टी के बरतन बनाने वाले या दिपक बनाने वाले जो प्रमप्रागत कारिगर है उनका घर कैसे चलेगा मैं आज ऐसे कुमार के घराया हूँ जो दिपक बनाई ने काका रेक रुक्त हैं, मटकिया बनाते हैं, घड़े बनाते हैं, कलस बनाते हैं, यानि मिट्टी के सारे बरतन आपके द्वारा बनाई जाते हैं, लेकिन दिवाली पर इनका व्यवसाय पहले जैसा नहीं रहा है, दुख होता है, मैं आज आपको दिखात दिवाली पर लेकिन धीरे धीरे हम अपनी परंप्राओं से हट रहे हैं और लाइटिंग की रोस्ति जादा करते हैं यह देखें यह मटके कितने सुन्दर सुन्दर जिनको गरीब का फ्रीज कहा जाता है आज कल लोग जो है वो फ्रीज का पानी पीते हैं इसलिए ज्यादा ब यह न्यावडा जिसको कहते हैं राजस्तानी में यहां पर दिपक बनाने के बात में इनको सुकाया जाता है पिर आग में पकाया जाता है तब दिपक बनकर तयार होता है यह देके इसमें आप देखेंगे यह देके दिपक की दिपक नजर आएंगे आपको यह अभी निकले आशोथी तो करवे बनाये गए थे और यए लक्समी पूजन में भी काम आते हैं. हम reaches न करते हैं इसको घट भी कहते हैं करवा भी कहते हैं तो हम चलते हैं देखे वहाँ पर महावीर कुमाar जो है वो पुरी सिद्दत के साथ यहाँ पर यह दिपक बना रहे हैं देखे आसपास में दिपक और कलसी नजर आ रहे हैं देखे यह बनाएवे दिपक आप देख रहे हैं यहाँ पर और अभी भी आप देख रहे हैं यह मसीन यहाँ पर चल रही है पिछे आप देखेंगे तो कलस है क्योंकि लक्षमी जी की प रहे थे लेकिन चुंकि कारे यह तेजी से तभी हो सकता जब मशीन का प्रियोग किया जाए और आज कल यूग ए तो देखे यहांपर मोटर लगी है इस से यह चाल रहा है और देह के जल्दी जल्दी दिपक बना जा रहे हैं तो बहुत ही सुंदर यह देखे एक दो 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 दिपक इन्होंने बना लिये हैं तो यह देखें कितनी सुन्दर परंपरा है मुझे कहवत भी याद आ रही है माटी कहे कुमार से तू क्या रोंदे मोई एक दिन ऐसा आएगा जब मैं रोंदूंगी तोई यानि यह एहंकार से जुड़ी भी कहवत है अभीरदाशी की क्योंकि व्यक्ति एहंकार करता है कि मैं ऐसा कर ले तो मैं ऐसा कर सकता हूँ लेकिन ऐसा होता नहीं है क्योंकि यह चीजे जितनी है यह मिट्टी से जुड़ी भी बाते है और मिट्टी में हमको मिल जाना, इसलिए एहंकार नहीं करना चाहिए, लोग पैसा हो जाते हैं, तो एहंकार में दिपक जलाना छोड़ देते हैं, घरों को सुन्दर सदा आ जाते हैं, मैं आपको बता दूँ, लक्षमी तभी आती है, समर्दी तभी आती है, सुख शान्ती त तो उनसे बाचित करेंगे, ये देखें, मिट्टी तैयारगी जा रही है, इस तरह से इसको टाक पर रखा जाता है, और इसके बाद में बरतन बनाने की प्रक्रिया सुर्ग होती है, देखें, महावीर कुमार जो इस समय दिपक बनाने का कारिय कर रहे हैं, दिपावली की त दस दिन बाकी है, और ये देखें, कितने सुन्दर ढंग से ये कार्य हो रहा है, ये देखें, पहले लकड़ी से इसको चलाया जाता था, गॉट्र लगी है, और देखें, जल्दी जल्दी दिपक बनाई जा रहे हैं, एक धागे से इनको वटा लिया जाता है, या बात कितनी सुंदर वीदी है बनाने की भावी जी बहुत बढ़िया काम कर रहे दिपक बनाने का तो यह बताई की खितर दिये बनाये आपने बना लिए और पंद्राजार दिपक बना रहे हैं तो यह आप पहले दिवाली पर इतने दिपक बेंते थे पहले पहले दिवाली पर लाग में बेचे हैं नहीं बेचे हैं अब बताई इसमें क्या रोस्नी होगी अचाई यह बताई कि मैं देखता था कि पहले दस वर्सों से आप हमेशा जो है वो दस रुपे के दस दिपक बेचते जा रहे हैं तो मेंगाई इसमें दियों मेंगाई क्यों नहीं आती है अब आपको याद है कि पिता जी बताते हैं आपके मादा पिता ही कर रहे हैं आप देख रहे हैं यह 40,000 दिये बनाई जाएंगे और लोगों को भी देखते के लिए देते हैं लेकिन कहरें कि कुछ का खालेंगे दस रुपे के ती लेकिन दस रुपे के दस दिये लेते में मुलाई करते हैं अब सोचे अगर आप बिमार हो गए डोक्टर ने 5000 की दौवा लिग दी तो एक पैसिक मुलाई नहीं करेंगे आप कोई भी चीच बजार से लेंगे कोई मुलाई नहीं लेकि इस बार कितने में बज़ेंगे तो आप से निवेदन करूंगा कि आप मुलाई नहीं करें यह लोग प्रंप्रागर पैसे से जुड़े आनने काव नहीं करके हमारे क्यों हो सुंदर बनाते हैं तो अगर आप स्वोधिये भी खरिदेंगे तो दो सुपे लगेंगे दो सुर बुज़ा देता है प्लिना संदर बनाएं और जैसे बनता है उसको निकाल कर देंकि यहां पर यह देखें यह रखा जा रहा है और देखें इतनी लगबग पांच मिनट पे इतने दिपक बन चुके कि अब जी एक दीपट बनाने में कितना लग रहा है दस सेकेंड तस सेकेंड इनकी सी पीछे ही आप लग रहे हैं नोने यह फल्स बनाएगे हैं हम नवरात्रा में तलच आपना करते हैं पड़्लस्थ में मित्रो एक अद्बुत चीज आपको दिखा रहा हूं इनसान के जीवन को मिट्टी से जोड़ा गया है क्योंकि सब मिट्टी से निकले हैं मिट्टी में मिल जाते हैं यह देखें यह घड़े को बनाने के बाद में इसको पीटा जा रहा है ताकि यह गड़ा मजबूत हो जाए और सुन्दर आकार इसका बन जाए ठीक उसी तरह से माता पिता अपनों बच्चों को पिशी लिए पीटते हैं मारते हैं ताकि वो मजबूत हो जाए और उनके संसकारों के बादें से वो उनका जीवन सुन्दर बन जाए लेकिन आजकल कानून इसा है कि म संदर आकार देने के लिए और माता पिता भी अपने बच्चों को संदर शंसकार देकर उनका संदर जीवना बनना चाते हैं उनको मजबूत बनाना चाते हैं लेकिन देखे कितना समय खराब आगया है बसे इसलिए कहा जाता है कि मिट्टी से बहुत कुस्षी का जासकता है एक बच्चे को कच्ची मिटी का घड़ा काहा जाता है, जिसको चाय जैसा आकार दिया जा सकता है, लेकिन वो बड़ा हो जाने के बाद, यानि जैसे घड़ा सूख जाने के बाद में उसके आकार में परिवर्ता नहीं हो सकता, ठीक बैसे एक बच्चा जवान होने के बाद मे काली मीटी का होता है काला होता है लेकिन फिर इसको सुंदर कैसे बना जाए देखिए कितने सुंदर वीदी है हाथ से ही सब कार्य करें है देखिए घड़े का रंग कैसे होता है यह भी आपको दिखा दूँ आज मैं सारी चीज़ें यहाँ पर मावीर से जानने के लिए आया हूँ कि वो बरतलों को इतना सुंदर कैसे बना देते है पीट पीट कर घड़े को सुंदर ताकत पर मजबूत बनाया जाता है और फिर कलर करके देखिए यह रिमिच है यह और इस से देखे कितना खूसूरत लगने लगए है और कितना जल्दी काम करें देखे कोई मशीन नहीं है आतों से सारा कारे हो रहे है और देखे कितनी सुंदर डिजाइन इस घड़े की बन चुकी है परमपरागत पैसों से जुड़े लोगों का जीवन केसा है कितना संगर स्पून है इसका उधान देखना है तो महवीर कुमार का घर देखा जा सकता है बिल्कुल साधान सगर आप देख रहे हैं और परमपरागत चीजों का प्रियों करते हैं इन डियों को ले जाने के लिए देखे के इरेडी आप देख रहे हैं ये देखे इसमें भी दीपकी हैं, यानि इनको गलियों में भी बेचा जाता है, अभी बच्चों की छूटियां चल रही है, तो बच्चे भी, इनकी पतनी भी, इनकी मा भी सबी इस कारें में हिल्प करते हैं, पुरा परिवार मेहनत करके अपना जीवन चला रहा है, अपना साथ मुलाई करते हैं एक दो रुपे की चीज के लिए मुलाई करें सो रुपे की दुआ के लिए सो रुपे की चीज के लिए मुलाई नहीं करते हैं सोचने की बात है